Come to our lecture, some do's and do nots in the HCS interview. ये बहुत ही मोटी मोटी बातें हैं जो गलतियां आपने बिल्कुल नहीं करनी है। If you commit this mistake it will be considered as a blunder. तो मेरा टास्क ये, जैसे मैंने कल भी बोला था कि हमें ऐसी कोई गलतियां नहीं करनी है इतने कम टाइम में कि वो ब्लंडर कॉन्स्टिट्यूट करें, है ना, राइट। और बहुत ध्यान से तैयारी करनी है। जो मैंने कल बातें बताई थी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो उसको समझेगा उसको इम्प्लीमेंट करेगा वो डेफिनेटली अच्छा स्कोर करेगा, इसमें कोई शक नहीं है। बट आपने इंटरव्यू में जाके ब्लंडर नहीं करना है कोई, ठीक है ना। मैं साथ साथ में आपको बताऊंगा ये करने हैं आपने, ये नहीं करने हैं, एंड व्हाट कॉन्स्टिट्यूट ब्लंडर, ठीक है ना। देखिए सबसे पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये है डोंट गेस। गेस नहीं करना आपको बिल्कुल। आपको क्वेश्चन का आंसर नहीं आता, simply say sir pardon me I am not aware about it या I am unable to recall, लेकिन don't try to guess I think, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल आपसे पूछा गया कि सेक्स रेशियो कितनी है, अगर आपको पता भी है जी कि भाई 879 थी 2011 सेंसस में, still you say I think sir 879, तो it will be taken as guess. वो कहेंगे गेस मार रहे हो कि पक्का पता है आपको? अगर आपने बोलना ही है आंसर गलत हो सकता है, आप कहो जी 885, आपका गलत है आंसर, लेकिन गेस तो नहीं है ना। गेस करना ज़्यादा हार्मफुल है rather than telling a wrong answer. Guess करना ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है instead of giving a right wrong answer. तो गेस नहीं करना है। आप कहेंगे, आप फैक्चुअल क्वेश्चन आपसे पूछा है ना, जो आपको लगता है कि यार आपको आना चाहिए। मैं थोड़ी सी एडिशनल बातें बताऊंगा यहाँ पे, डिप्लोमेटिक कैसे इंटरव्यू को हैंडल करना है, हैंडलिंग टेक्निक्स। सपोज आपसे पूछ लिया कि सेक्स रेशो कितनी है जी, और आपको सपोज याद नहीं आ रहा, एग्जाम्पल ले ले मैं, आपको याद नहीं आ रहा, तो कैसे आप कहोगे कि मेरे को नहीं आता? Would anybody like to try to, कोई ट्राई करना चाहेगा कि किस टेक्निक से आप बाहर निकलोगे आप मिनिमम डैमेज के साथ? अदरवाइज तो देखो पता होना चाहिए। अगर मैं कहूँ कि what is the percentage of agriculture to the state GDP, तो ये आपको नहीं पता फिगर, तो आप क्या पता होना चाहिए। सपोज नहीं पता, कैसे निकलोगे बाहर? How you like to answer? Any any anybody would like to try? कोई ट्राई करना चाहेगा?
So can you say like I have heard about it, but right now I'm unable to recall.
No, you can not say, you you can not say this. आपको सोचो यार गड़बड़ नहीं हो जाएगी। I heard about sex ratio but I am unable to recall, not like that. मैं बहुत बड़ी बात समझाने जा रहा हूँ आपको। इसका इसका ना अगर आपको एक आधी बार भी आपके इंटरव्यू में यूज हो गया ना ये, आप अपने आप कम से कम दस नंबर बचा लोगे अपने। और ऐसा हो सकता है, it can happen in the interview.
ना, ये तो गेस हो गया, ये तो गेस हो गया। देखो मैं आ, चलो बहुत हो गया, मैं आंसर करता हूँ छोटा सा, आप देखो। और, हाँ, चलो करो, ट्राई करो, गुड गुड, बोलो, शाबाश।
I am.
ये ये हो गया गिल्ट, ये ये और ज़्यादा डैमेजिंग है कि आप चालाक बनने की कोशिश कर रहे हो। ये यूपीएससी में भी और स्टेट में भी और ज़्यादा डैमेजिंग है रादर, ये ऐसा नहीं बोलना कभी भी। चलिए देखिए मैं आंसर करने की कोशिश करता हूँ। देखिए इसका मैं आंसर कैसे करूंगा, मैं कहूँगा sir Haryana is suffering with a problem of low sex ratio and it is quite low, we rank lowest in a lower at a lower position in our country, but sir sir somehow exact figure is not coming to my mind, somehow exact figure is not coming to my mind, somehow exact figure is not coming to my. अब ये आंसर कैसा लगा आपको? निकल गए बीच में थोड़ा बहुत मिनिमम डैमेज से। आप जब भी ऐसा कोई आपके सामने आए उसके बारे में कुछ बताओ और निकल आओ। और क्या इलाज है हमारे पास? एग्रीकल्चर का है sir, the contribution of agriculture to state GDP is lowest among industry and service sector. It is for service sector is highest, but the exact percentage of agriculture I am not sir able to recall. इसको परफेक्टली गुड आंसर माना जाता है, इसको एक ब्यूरोक्रेटिक क्वालिटी मानी जाती है कि आपने एक इंसान के ध्यान को भटका दिया, जो अगला क्वेश्चन था उससे डाइवर्ट कर दिया, इशू मुद्दा बता दिया, उसके पीछे डाटा क्या है, डाटा तो क्लरिकल काम है भाई, डाटा नहीं भी पता होगा तो नहीं पता होगा, इशू मुद्दा पता है आपको उसके पीछे। ये रिकॉर्डिंग आपके पास अवेलेबल रहेगी, आप रिकॉर्डिंग भी सुन सकते हो। बात ये हम कहेंगे सर कि the contribution of agriculture to state GDP, ये तो सबको पता ही होता है कि सबसे कम एग्रीकल्चर की है, फिर इंडस्ट्री की है, फिर सर्विस सेक्टर की है। अब ये मत कहो कि ये नहीं पता, आप ये कह सकते हो कि आपको ये नहीं पता कि ट्वेंटी परसेंट है हरियाणा में, है ना, ये हो सकता है कि ना पता हो आपको, बट इतना तो पता ही है कि लोएस्ट है। आपको contribution of agriculture to state GDP is lowest among the three sectors, right, and for the service sector is the highest, right, but sir I am not uh, able to recall the exact figure. ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हो सकते हैं जिसके अंदर आपको लगता हो कि यार मुझे पता होना चाहिए या उसके बारे में कुछ पता है आपको, तो उतना को बता के आप एग्जिट मार लो ऑनरेबली, इससे आपका डैमेज मिनिमम होगा। और सेकेंडली अगर क्वेश्चन ऐसा आ गया कोई कि ओपिनियन बेस्ड है, आपसे ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चन पूछ लिया है ना, ओपिनियन बेस्ड, अब वो आपने ओपिनियन बनाया नहीं हुआ, तो don't try to try to guess, या आप आप ऐसा कहीं कुछ ओपिनियन बोल जाओ जिससे आपको डैमेज हो जाए, ऐसा नहीं आपको करना चाहिए, राइट। आप इतना आप, कोई भी इशू है जिस पे आपका ओपिनियन नहीं है बिल्कुल, आप कह सकते हो कि sir I have I don't have enough information on this particular subject to give form opinion on it, बस खत्म कहानी।
It is better to say no rather than give a controversial opinion. आप ना ओपिनियन दिए दें वो बेटर है rather than giving a wrong opinion. तो don't guess. This is the first and the foremost important thing in state civil services. Guess किया आपके नंबर कटते चले जाएंगे, कटते चले जाएंगे। घबराना नहीं है। आपसे पांच फैक्चुअल क्वेश्चन पूछें, नहीं आते, गेसिंग स्टार्ट नहीं कर देनी आपके, गेसिंग नहीं स्टार्ट कर देनी। नहीं आता तो नहीं आता, दैट इज द फैक्ट. तो आपको आगे चलना है, उसको उनको मौका देना कि और क्वेश्चन पूछें रादर देन हम उसी पे घूमते रहें क्वेश्चन पे। This is the first thing. Second is, देखिए कई बार होता क्या है कि क्वेश्चन आपसे पूछा गया है but and you know the answer and we tend to immediately answer. ये एक अगेन बहुत एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिससे आपके नंबर वेरी हो सकते हैं कि डोंट इमीडिएटली आंसर. थोड़ा सा पॉज लेना है, दो सेकंड, तीन सेकंड, चार सेकंड का पॉज लेना है, फिर आंसर करना है। फॉर एग्जाम्पल आपसे पूछा गया व्हाट इज सेक्स रेशियो, आपको पता है 879 की अकॉर्डिंग टू 2011 census it is 879 suppose पता है आपको, तब भी थोड़ा सा पॉज लेना है। Sir according to 2011 census it is 879 and according to the recent estimates it has been upgraded to 926, but still census 2021 is to be conducted. Pause, तीन चार पाँच सेकंड का पॉज लेने में कोई हार्म नहीं है और अच्छा लगेगा वो। उससे क्या है कि आपकी ना कॉन्टिन्यूटी बनी रहेगी क्वेश्चन आंसर में। कई कई ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जिसका आंसर आपको नहीं पता, उसमें आप नेचुरली पॉज लोगे। होगा क्या कि कुछ आंसर्स में आप बिल्कुल पॉज नहीं ले रहे, कुछ आंसर में पॉज ले रहे हो, वो और लगेगा। आपके थोड़ी सी ना कॉन्टिन्यूटीज लगनी चाहिए आंसर में, वो अच्छा एक प्रेजेंटेशन देता है इंटरव्यू। तो give a pause before starting a answer. This is this is the second thing. अब third thing is again don't sit if not asked to. देखिए आप इंटरव्यू बोर्ड में एंटर करते हैं, आप चेयर के पास जाते हैं, ठीक है ना, don't look at the chair, chair की तरफ देखना नहीं है। ये कोशिश करनी है कि ऐसा ना लगे कि आप बिल्कुल चेयर की तरफ देख रहे हैं और बोर्ड से एक तरह से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि बैठ जाऊं जी मैं क्या, तो देखना नहीं। प्रोटोकॉल ये माना जाता है कि don't touch the chair, don't look at the chair, खड़े हो जाओ। अगर वो कहें आपसे कि आप बैठिए प्लीज़, तब आप बैठते हुए थैंक यू कर सकते हैं उनको, लेकिन जब तक बैठने के लिए कहा ना जाए बैठना नहीं है। और अगर आपने ये पूछ लिया मे आई सिट, फिर तो बहुत ही एक डैमेजिंग चीज़ हो जाती है। मे आई सिट तो कभी कहना ही नहीं है। हाँ, एंट्री करते हुए मे आई कम इन, ये कई बार चलो कुछ लोग बोल देते हैं, ऑल्दो मैं सजेस्ट नहीं करता बोलने के लिए, लेकिन बोल भी दोगे कोई हार्म नहीं है। While entering may I may I come in, otherwise नहीं भी बोलोगे तब भी कोई हार्म नहीं है, अगर बोल दोगे तब भी कोई हार्म नहीं है। अपनी कन्वीनियंस देखिए आप। लेकिन जब बैठने की बात हो, never ask may I sit, ये आप ध्यान रख लीजिए। अगर आपके अंदर टेंडेंसी है ऐसी कुछ बोलने की तो आपको उसको कंट्रोल करना है।
राइट। बिहेवियरल वाला लेक्चर आप सबने सुन लिया होगा मेरा, उस बिहेवियरल वाले लेक्चर में बड़ा क्लियरली मैंने सारा प्रोसेस एंट्री से एग्जिट तक एक्सप्लेन किया हुआ है, कैसे एंट्री करनी है, कैसे चलना है, कैसे बैठना है, कैसे आंसर्स करने हैं, कैसे एग्जिट करना है, है ना। तो डोंट आस्क, ये थर्ड डू नॉट है। जो ये मोटी मोटी बातें बता रहा हूँ, जो क्योंकि सारा कुछ तो देखो आप परफेक्शन नहीं ला सकते, लेकिन ये जो मोटी मोटी बातें which will constitute of a blunder, that should not happen in the interview. Next is, देखिए, never fall into an argument with the board. ये स्टेट सिविल सर्विसेज के अंदर या यूपीएससी के अंदर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आप चाहे बिल्कुल ठीक हो, बोर्ड कहता है कि जी आप गलत हो, आपको वहां आर्गुमेंट में नहीं फंस जाना, उससे क्या हासिल हो जाएगा? कुछ भी नहीं। वहां कोई क्विजिंग गेम नहीं हो रही है, कोई विन एंड लूज गेम नहीं हो रही है। तो they have asked you question, suppose उन्होंने यही पूछा कि आ, आ, कि भाई एग्रीकल्चर की कितनी परसेंटेज है, आपने कहा कि लोएस्ट है। एक मेंबर कहता है नहीं जी नहीं, सेकंड टाइम पे एग्री इंडस्ट्री की लोएस्ट है हरियाणा में, तो तो आप पोलाइटली कहोगे कि sir as per my information it is lowest. अगर फिर मेंबर कहता है आपको नहीं नहीं आप गलत बोल रहे हो sir, that was my information with me, if I am wrong I stand corrected. Argument में नहीं फंसना। ये कई बार वो खैर स्टेट में इतना नहीं वो चेक करते, कल को आप यूपीएससी का इंटरव्यू भी दे सकते हो, तो वही क्वालिटी रखने में कोई नुकसान नहीं है। तो अगर कोई बोर्ड किसी भी मुद्दे पे आपकी आर्गूमेंट होने की संभावना हो आपके बोर्ड के साथ, आपको आपके पास मैं टूल दे रहा हूं कि उस टूल से कैसे निकलना है, कि आपको आर्गूमेंट में नहीं फंसना, आपको पता है कि ये गलत बोल रहा है। कई बार होता है ऐसा कि मेंबर को फॉल्स इन्फॉर्मेशन होती है। पंजाब में लास्ट इंटरव्यू में करीब पाँच छः बार ऐसा हुआ कि बच्चे जो हैं वो आर्गूमेंट में फंस गए और नंबर अपने खो दिए उन्होंने। चाहे वो ठीक ही थे बच्चे, लेकिन फिर भी कोई विन लूज गेम नहीं है। ब्यूरोक्रेट को सिचुएशन को हैंडल करना आना चाहिए। अगर सीनियर कहता है कि बाहर रात हो गई है तो उसको डिप्लोमेटिकली बताना आना चाहिए कि रात नहीं है दिन है, लेकिन वो सीनियर को इरिटेट नहीं कर सकता या अनॉय नहीं कर सकता बाय सेइंग कि तू पागल हो गया, रात दिन है बाहर, कैसे रात है? अगर वो कहेगा बताता हूँ तेरा, मैं भी दिन तेरा जो रात दिन को है ना रात बदलता हूँ तेरी मैं। तो अगले दिन आप एक घंटे बाद चिट्ठी आ जाएगी आपके पास कि अच्छा आपने ये किया था, इसकी एक्सप्लेनेशन दो जरा, तो आपको रात को भी दिन में तारे नजर आने लग जाएंगे फिर। That is a human tendency. तो important thing what I am saying is कि आपको आर्गुमेंट में फॉल नहीं करना, don't fall into argument with the board, argument में फॉल नहीं करना। आपको क्या दो बातें कहनी है? पहली बात कि sir as per my understanding और as per my information I had this fact with me, मेरे पास यही नॉलेज थी, उसके अकॉर्डिंग मैंने बताया। अगर वो कहे नहीं आप गलत हो, कि sir if I am wrong then I stand corrected, काम खत्म, नंबर आपके पूरे।
वो यही क्वालिटी चाहते हैं आपसे कि आपको हैंडल करना आ जाए अपने सीनियर को, अपने से बड़े व्यक्ति को, ठीक है ना। Third, next is don't be irritated. आपने किसी भी बात से इरिटेट नहीं होना बोर्ड की। मेजर इरिटेशन पॉइंट्स क्या होते हैं? आपसे बहुत फैक्चुअल क्वेश्चन पूछने लग गए, आप अंदर से इरिटेट हो जाते हो, यार क्या पूछ रहे हैं। आपने इरिटेट नहीं होना है, आपने उस चीज़ को पॉजिटिवली लेना है कि ठीक है यार, this is the moment, this is my moment, मैं इसमें अच्छा परफॉर्म कर जाऊंगा पंद्रह मिनट में तो मेरे नंबर आ जाएंगे, तो इरिटेट होकर मुझे क्या मिल जाएगा? जो उन्होंने पूछना है तो पूछना है, उस पर मेरा कंट्रोल तो है नहीं है, मेरे अकॉर्डिंग तो पूछना नहीं है उन्होंने। अब कुछ मेंबर बड़े फैक्चुअल क्वेश्चन पूछने लग गए, आप इरिटेट मत हो, सिंपली हर क्वेश्चन को इंडिविजुअली देखो, आता है नहीं आता। जैसे मैंने बताया ऑनरेबल एग्जिट मारो, निकलो आगे, आगे चलते जाओ कॉमली। नहीं आता कहते जाओ sir I am not aware about this, I am not aware about this. चाहे पांच क्वेश्चन हो जाए, दस क्वेश्चन हो जाए, घबराना नहीं है, नंबर आ जाएंगे आपके, मैं इतना श्योर करता हूँ आपको। लेकिन अगर आपने ब्लफ मारना शुरू कर दिया, तुक्के मारने शुरू कर दिए, इरिटेट होना शुरू कर दिया, फेस पे इरिटेटिंग एक्सप्रेशन आ गए, तो definitely you will you are going to lose marks, ठीक है ना। इरिटेशन का एक और मुद्दा भी होता है कि आपको बड़ा वो कई बार कुछ क्वेश्चन नहीं आते आपको, आपको एक रूड रिमार्क्स दे दें, अरे तुम्हारा मेंस कैसे हो गया, नकल मारी थी क्या? ऐसा तो कहते नहीं है, लेकिन एक दो इंटरव्यू में ऐसा भी बोला उन्होंने in our last twenty years of experience, तो ऐसा भी बोल गया बोर्ड कि तुम्हारा तुमने नकल मार के पेपर दिया था कि जो आपका मेंस हो गया, आपको तो इतना भी नहीं पता, आपकी तो प्रिपरेशन बिल्कुल नहीं है, इंटरव्यू देने आ गए हो आप। कई बार ये चेक करने के लिए बोलते हैं कि बंदा इरिटेट होता नहीं होता, तो आप ये कह सकते हो कि सर हाँ, this is a very obvious thing, I should have known this thing and somehow sir, but my mind has been blacked out and I have just this fact has skipped my mind, मेरे दिमाग से निकल गई बात sir, maybe it is the pressure of the interview. तो एक आपने हैंडल कर ली सिचुएशन, लेकिन आपने वो बात खा गए, आपने वो बात खा गए जो उसने रूड रिमार्क किया। आपने कहा उस मुद्दे पे बात करो। सपोज एक क्वेश्चन पूछा था जिसके रिएक्शन में बोर्ड ने कहा कि तुम्हें तो कुछ भी नहीं आता, तुम्हारा मेंस कैसे हो गया। आपने वो कुछ नहीं आता मेंस कैसे हो गया इसका आंसर नहीं करना है, आंसर क्या करना उस फैक्ट का कि sir yes that fact I should have known and somehow sir it has skipped my mind. उसको रिएक्शन नहीं करने देना, नहीं सर मैंने तो मेहनत से मेंस किया है, मैंने नकल थोड़ी मारी है, मैं तो बहुत मेहनती हूँ, मैं चार साल से तैयारी कर रहा हूँ, मैं तीन साल से कर रहा हूँ। इसका मतलब गलत लोकस पकड़ रहे हो आप। लोकस पकड़ना उस फैक्ट पे, क्वेश्चन क्या पूछा था उस क्वेश्चन को आंसर करना, उसको खाई जाना है आपने जो उसने रूड रिमार्क किया, ठीक है ना। समझ आ गई बात, ये क्लियर है? एनी क्वेश्चन अभी तक जो मैंने पॉइंट्स बताए हैं इसमें किसी ने क्वेश्चन पूछना कोई?
ये बड़ी आपको शांति देगी इंटरव्यू के अंदर ये बातें। थोड़ा सा जो मॉक इंटरव्यू आप दे रहे हो उसमें भी प्रैक्टिस करो ये चीज़ें, तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा, अपने अंदर कॉन्फिडेंट फील होगा कि yes I can handle any situation. ठीक है यार, मेरे पास टूल्स हैं, I have some tools to handle the situation. वहाँ क्या हो जाए क्या पता है, क्या हो जाए क्या पता है, ठीक है ना। तो ये हो गया। Next is no abnormal body movement. आपको वाइल सिटिंग, जैसे आप जाते हो वहाँ पे बैठते हो, कोई एबनॉर्मल बॉडी मूवमेंट नहीं होनी चाहिए। रिगार्डिंग जैसे हैंड मूवमेंट है आपके, जनरली ये माना जाता है जो टेबल है उसके ऊपर हाथ नहीं आने चाहिए आपके वाइल आंसरिंग। टेबल के ऊपर हाथ रख के नहीं बैठना आपने, टेबल के नीचे हाथ रखने हैं। थोड़ा बहुत ऐसे, थोड़ा बहुत ऐसे ऐसे हो गया, डजेंट मैटर, बट लेकिन ऊपर नहीं, उनको दिखने नहीं चाहिए आपके हाथ ऊपर, ये एक बात होती है। सेकेंडली, कई बार हमारे पास आदत होती है एबनॉर्मल लेग मूवमेंट, हम पैर टांग हिलाते जा रहे हैं, उससे पूरी बॉडी हिल रही है, या कई बार ऐसे कंधे हो गए, ऐसे हिलने लग गए, तो थोड़ा सा अपने आप को ना ऑब्जर्व करो वाइल गिविंग मॉक्स कि मेरे अंदर कोई एबनॉर्मल बॉडी मूवमेंट तो नहीं है। हाँ, मेरा काम क्या है कि आप मेरे को मॉक दोगे तो I will observe all these things carefully कि कहीं आपकी लैंग्वेज में, आपकी बॉडी लैंग्वेज में कहीं कोई ऐसा कोई पॉइंट तो नहीं है जिससे थोड़ा सा और लग रहा है जो, है ना। तो abnormal body movements should not be there. उससे थोड़ा सा नेगेटिविटी आती है वो इंटरव्यू में कि ऑड लगता है कि आप, है ना, जैसे फॉर एग्जांपल बार बार आप ऊपर ही देखे जा रहे हो, है ना। तो ऐसी कई चीज़ें होती हैं कि जो हम कई बार हमारी पर्सनैलिटी का पार्ट होती है, उसका मतलब नहीं होता कोई, तो हमें पर फॉर फॉर्मल इंटरव्यू पर्पसेज हमें थोड़े टाइम के लिए कर्टेल करनी पड़ती है। इनकेस आप में से किसी को लगे कि मेरी कोई ऐसी हैबिट है और वो ठीक नहीं हो पा रही, then you can consult, then we can give you short term solution for that कि कैसे कंट्रोल करना उसको। नेक्स्ट चलें, नेक्स्ट कुछ बातें, जैसे आपको जब एंटर uh, करना है तो आप विश करोगे ना, विशिंग करोगे, तो you are you have to do a proper and audible wish. कई बार हमें इंडिया इंडिया में क्या है कि we are we are more we don't wish properly, मतलब हमारी पूरी बॉडी में विश झलकती है। जब हम किसी टीचर को रिस्पेक्ट करते हैं पूरी बॉडी में विश झलकती है, लेकिन हम मुंह से ज़्यादा नहीं बोलते, मनुष्य मनुष्य मनुष्य। <laughs> लेकिन ये जो इंटरव्यू है यहाँ पे बॉडी से नहीं है, आपको प्रॉपर ऑडिबल विश करनी है। Good morning sir, good morning madam, good morning sir, ताकि उनको क्लियरली दिखाई दे, है ना। इसमें मैं three to five wish rule मेरा है formula, three to five wish rule. मतलब पहले आप जो सेंटर में चेयरमैन बैठा है उसको विश करोगे, या मैडम बैठे हैं तो good morning sir, good morning madam. फिर एक राइट हैंड साइड पे अगर तीन मेंबर बैठे हैं, वो तीनों ही मेल हैं तो गुड मॉर्निंग सर, तीनों को एक बार में कर दिया। फिर इधर देखना है, इधर तीन बैठे हैं, गुड मॉर्निंग सर।
अब सपोज मैडम बैठी हैं, दो मैडम बैठे हैं, दो सर बैठे हैं, एक मैडम बैठी है सपोज, तो आपको क्या करना है, पहले चेयरमैन को विश करना है गुड मॉर्निंग सर, फिर good morning madam, good morning sir, इधर को देख के good morning madam, good morning sir. मतलब मैक्सिमम आपके तीन विश होंगी, मिनिमम तीन विश होंगी और मैक्सिमम पाँच। इसको बोलते हैं three to five wish rule, ये मेरा है। इससे क्या है कि आप अच्छा एक प्रेजेंट करते हो और सारे मेंबर आपको एक वो करते हैं, ठीक है ना। अदरवाइज तो एडवांस हमारी विशिंग टेक्निक्स हैं। अब वो एचसीएस में क्या अप्लाई करनी है, सपोज आप एंटर करें, आपने विश किया, एक मेंबर आपको देख ही नहीं रहा है ना, आप उसने आपको देखा नहीं मेंबर ने, आप वो अपना कुछ काम करता जा रहा है, आपने विश भी किया उसने फिर भी देखा नहीं सपोज, मतलब ऐसा होता नहीं है हरियाणा में, यूपीएससी में एक ये चीज़ें प्लान की जाती हैं, कई बार बोर्ड आपको चेक करने के लिए करता है, वो अलग बातें हैं। तो, तो अब हमें ध्यान रखना होता है कि यार उस मेंबर ने विश मेरी एक्सेप्ट नहीं करी, अभी उसने एक्नॉलेज नहीं करी है। तो सपोज जब इंटरव्यू चल रहा है तो at the time of first eye contact with that member, अगर आप उस वक्त हल्का सा विश कर पाए तो आपके नंबर वैसे ही लग गए। That is the biggest quality कि बंदे ने ध्यान रखा कि हाँ इससे मेरी विश नहीं हुई एक्सचेंज, और जब फर्स्ट आई कॉन्टैक्ट उनसे हुआ तो आपने विश करी। नहीं नहीं इंटरप्शन क्यों, इट्स अ कर्टसी। तब भी तब भी क्योंकि विश करना प्राइमरी है। जब आप ऐसी फॉर्मल सिचुएशन में, मतलब एक ऐसा I I will not expect this thing है ना, ये तो मैंने क्रॉस रेफरेंस आपको बता दिया, ये थोड़ा हायर लेवल टेक्निक्स हैं या हायर लेवल ऑफ ट्रेनिंग है which is which which is used in interviews, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट जो मेरे को फील हो रहा है जब मैं मॉक इंटरव्यू ले रहा हूँ, use language as convenient to you. देखो लैंग्वेज आप वही यूज़ करें जो आपको कन्वीनियंट है। सपोज आप इंग्लिश में बहुत कन्वीनियंट हो, लेकिन बोर्ड अगर हिंदी में क्वेश्चन पूछता है then you have to answer in Hindi. Remember, आपको हिंदी में ही आंसर करना है, याद रखिए बात। ये हर इंडिविजुअल, हर कैंडिडेट, मतलब मैक्सिमम कैंडिडेट से गलती कर रहे हैं। I am asking in Hindi and you are continuing in English. Please practice करें घर में, अपने माइंड को मैसेज दें, क्योंकि ये बहुत बड़ा एक ब्लंडर काउंट होगा कि एक मेंबर ने आपसे हिंदी में क्वेश्चन पूछा है और आप इंग्लिश में आंसर कर रहे हो। That should not be there. आपको हिंदी में आंसर करना है। रिमेंबर, हिंदी भी एक फंक्शनल हिंदी की बात हो रही है यहाँ पे, इंग्लिश टाइप में, नॉट प्योर हिंदी, है ना। तो वो एवरीबडी जो बोलचाल की भाषा है, हमने उसी भाषा में आंसर करना है। ये आप बहुत कॉन्शियसली ध्यान दें, खासकर जो बच्चे, जो जिन बच्चों की टेंडेंसी है हिंदी में बोलने की, इंग्लिश में बोलने की, they should check themselves.
इसके साथ ही मैं एक और क्रॉस रेफरेंस यहाँ बताना चाहूँगा, keep your answer short and simple. अपने आंसर्स को शॉर्ट और सिंपल रखिए, बिल्कुल बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स आंसर मत दें, बहुत ज़्यादा फिलोसॉफिकल आंसर मत दें, वैसा आंसर दें जो Haryana state public service commission के मेंबर्स, जो पैनल वहाँ बैठा होगा वो समझ पाएँ, है ना। बिकॉज जनरली जो स्टेट लेवल के कमीशंस के जो कमिटीज़ हैं या जो बोर्ड्स हैं वो बड़े हेट्रोजेनस होते हैं। एक तरफ तो वो मेंबर होगा जो बहुत लर्नड है और दूसरी तरफ ऐसा मेंबर भी हो सकता है जिसने सिंपल एक ग्रेजुएशन करी है, जिसका इंटेलेक्चुअल लेवल उतना नहीं है, है ना। तो आपको सेंस करना है कि जो मेंबर क्वेश्चन पूछ रहा है उसको किस भाषा में समझ आएगा, कितना लेवल ऑफ इंट्रिकेसी उसमें डालनी है। ये एक बहुत अच्छी क्वालिटी है जिससे आप अपने नंबर बढ़ा सकते हैं, because ultimately the whole board has to be taken together. You have to create a positive environment in the board towards you. अपनी तरफ आपको एक पॉजिटिविटी बनानी है बोर्ड के अंदर, है ना। तो अल्टीमेटली थोड़ा सा यही एक बात होती है कि आपको ध्यान रखना होता है कि वाइल आंसरिंग कि इसको कितना समझ आ जाएगा, उतना ही डेप्थ में आंसर करना है, है ना। कोशिश करनी है अपनी तरफ से। तो ये बेसिकली आपको ध्यान रखना। और language is a very very important factor. अगर कोई मेंबर इंग्लिश हिंदी में पूछ रहा है और आप इंग्लिश अपनी लगाई जा रहे हो तो it will be constituting of a blunder, blunder हो जाएगा। आप विश करना ही भूल गए, किसी में आपने अंदर गए विश ही करना भूल गए, ऐसा भी कई बच्चों के साथ हो जाता है। नॉर्मली एंट्री पे सब विश कर लेते हैं थोड़ा बहुत, लेकिन होता क्या है कि जस्ट एक विश करा, गुड मॉर्निंग सर, बैठ के प्रॉपरली विश ही नहीं करा, चलो ठीक है। लेकिन एग्जिट के टाइम पे बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो विश करना भूल जाते हैं। सपोज दे से यू कि भाई your interview is over now you can go, तो आपने उठते हुए बोला thank you sir, thank you sir, वही three to five, thank you ma'am, उठे, then you have to wish again. अगर वो मॉर्निंग है तो again you can say good morning sir, good morning sir, धीरे धीरे पीछे चले गए। जैसे मेरा थ्री स्टेप बैक रूल है एक और, कुछ मेरी टेक्निक्स हैं जो बड़ी ओवर द ईयर्स ट्रेडमार्क्स ही बन गई हैं, तो उससे फ़ायदा हुआ है बच्चों को, तभी वो बच्चे यूज़ करते हैं। जैसे एकदम जब आपको एक बात है एक, और स्टेट में बहुत काम आती है चीज़ ये, लेकिन अगर आप कर पाएँ तो, जैसे बोर्ड ने आपको बोला कि thank you sir, thank you, you can go now, आपने थैंक्स बोला, उठे, आपने विश किया, तो एक ही दम don't turn your back towards the board immediately, दो दो या तीन स्टेप्स थोड़ा सा पीछे लेके ऐसे, मतलब अगर मैं यहाँ खड़ा हूँ तो ऐसे करके good morning sir, good morning sir, good morning sir, फिर आपने टर्न कर, अगर ऐसा कर पाओ तो, अगर ऐसा कर पाओ तो it looks it sends a very positive message to your to the board. ऐसी बहुत सारी कंडीशंस हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना, जो इंटरव्यू में आ जाती हैं। लेकिन जो मैं यहाँ लिस्ट डाउन करते जा रहा हूँ, ये पीपीटी आपको लेक्चर के साथ अटैच्ड रहेगी, जो कोर्स में लेक्चर लग रहा है उसमें अटैच रहेगी, तो आप पीपीटी डाउनलोड करके अपने पास ये पॉइंट लिख सकते हैं प्रॉपरली। ये गलतियाँ तो डेफिनेटली नहीं करनी है।
नेक्स्ट चले, नेक्स्ट जो है एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट की आपको आई कॉन्टैक्ट मेंटेन करना है बोर्ड के साथ। मतलब while answering you have to maintain eye contact. इसमें होता क्या कई बार कि candidates are not comfortable in maintaining eye contact, तो वो क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं, सपोज आप क्वेश्चन पूछिए मेरे से, एनीबडी आस्क क्वेश्चन, कुछ भी क्वेश्चन पूछो आप, आप पूछो कोई भी। <laughs> या sir my name is Praveen Bansal, I see my see myself as a civil servant in next five years serving the state of Haryana. कितना और लग रहा है, और लग रहा है? ये नॉर्मल है, बच्चे जो हैं ये आम मेरे पास भी आके बैठते हैं तो ऊपर देख रहे होते हैं कई बार, लेकिन आप सोचो कि अब आप कैमरे में मुझे देख रहे हो कितना और लग रहा है आपको, तो बोर्ड भी आपको जब देख रहा है कितना और लगेगा यार ऊपर देख रहा है तो, तो नहीं, नंबर वन थिंग कि आपको आई कॉन्टैक्ट बोर्ड के साथ मेंटेन करना है, प्राइमरीली विद द मेंबर जिसने क्वेश्चन पूछा है। एक इसमें क्वेश्चन ये आता है कि किस बोर्ड के मेंबर की तरफ देखना है, तो प्राइमरीली विद द मेंबर जिसने क्वेश्चन पूछा गया, और बीच बीच में आप बाकी मेंबर के तरफ भी देख सकते हो। नंबर एक। अब आपको सर हमें तो प्रॉब्लम है बड़ी आई कॉन्टैक्ट मेंटेन करने में, मेरे से तो होता ही नहीं है। मैं आपको दो अल्टरनेटिव्स देता हूं, ध्यान से सुनना इस बात को, लेकिन इसको बिल्कुल आंखें बंद करके दिमाग बंद करके फॉलो करना है। दो अल्टरनेटिव देता हूं, अगले छः दिन में ऐसा कुछ तो, कोई चमत्कार नहीं होने वाला कि आपके आई कॉन्टैक्ट बन जाएंगे। मुझे डेढ़ दो महीने लग जाते हैं बच्चे को करेक्ट करने के लिए, अगर मेरे पास कोई बच्चा आता है कि हाँ तेरा आई कॉन्टैक्ट नहीं मेंटेन हो रहा, अगर मेंटेन करवाना है तो। आपको मैं दो एक हम शॉर्ट टर्म टेक्निक्स देते हैं अगर आई कॉन्टैक्ट आप नहीं मेंटेन कर रहे। आप एक तो, तो समझ ही लीजिए कि अगर आप ऊपर देखोगे तो गए आप। तो फर्स्ट स्टेप, आप आई कॉन्टैक्ट नहीं मेंटेन कर सकते, छोड़ दो। मैं आपको एक सोल्यूशन देता हूं इसका। फर्स्ट सोल्यूशन ये है कि अगर सपोज एक मेंबर बैठा यहाँ पे, एक बैठा यहाँ पे, एक बैठा यहाँ पे, इस मेंबर ने क्वेश्चन पूछा, आप आई कॉन्टैक्ट नहीं मेंटेन कर पा रहे हो, आप इन दोनों के बीच में देखो, ये बहुत प्रैक्टिकल चीज है, आप इन दोनों के बीच में देखो। जब आप इन दोनों के बीच में देखोगे, इसको लगेगा मेरी तरफ देख रहा है, इसको लगेगा मेरी तरफ देख रहा है। एक तो ये हो गया, आप किसी की तरफ नहीं देख रहे, है ना, बीच बीच में हल्का सा तो आई बॉल मूवमेंट हो ही जाता है। आपको सर ये भी पॉसिबल नहीं है मेरे लिए, मैं तो ये भी नहीं कर सकता। उसके लिए दूसरा टेक्निक ये है कि आप टेबल के ऊपर टेबल के ऊपर किसी चीज को फोकस बना लो, कोई ग्लास पड़ा है, कोई पैड पड़ा है, कोई पेन पड़ा है, आप उसको देखते हुए आंसर कर लो, ये लीस्ट डैमेजिंग है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि उनकी लाइन ऑफ साइट से आप परे हो जाओ, ऊपर देख रहे हो या ऐसे देख रहे हो।
That should not be the case. Second option ये है कि आप उस टेबल के ऊपर कोई चीज़ पड़ी है उसको देख लो ऐसे करके, वो भी फिर भी नॉर्मल माना जाता है। नॉर्मल क्या एक्सेप्टेबल है वो, फिर भी damage is minimum with that, minimum damage है उसके साथ। हाँ जी, मेरे पास सोल्यूशन क्या और भाई, पहले तो पहला प्रेफरेंस तो यही है ना कि आई कांटेक्ट मेंटेन करना है। ये तो उस केस में अगर आई आई कांटेक्ट आप मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, भाई पहले तो कोशिश करो कि आई कांटेक्ट मेंटेन करो। आप सपोज आपने 26-27 जनवरी तक आपका नहीं आई कांटेक्ट मेंटेन हो रहा, फिर क्या करोगे? आप ऊपर ही देख रहे हो। That is only as an abnormal situation, remember, as an abnormal situation, right. Next is now present yourself as a charming personality. चेहरे पे एक हल्की सी स्माइल रहनी चाहिए while answering, depending definitely upon the questions. देखिए ओवर सीरियस आपका फेस नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसा भी नहीं है कि भाई again it all depends upon your personality. अब कई बच्चे मैंने देखे हैं ऐसे कि जिनका face naturally their personality serious, वो स्माइल कर ही नहीं पाते। कोई बात नहीं, don't try to stress yourself. लेकिन as a matter of strategy, if suppose you present yourself as a charming personality, कि हल्की सी स्माइल रहनी चाहिए कि आपसे सपोज बायोडाटा के क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपसे क्यों HCS बनना चाहते हो, तो हल्की सी स्माइल रखो चेहरे पे, है ना। लेकिन अगर कोई सीरियस क्वेश्चन आ जाता है कि सेक्स रेशो की प्रॉब्लम पे आ गया, क्राइम की प्रॉब्लम पे आ गया, ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम पे आ गया question, then you have to maintain a serious posture, तब स्माइल नहीं करना है, है ना। तो अपने को एक एज अ चार्मिंग पर्सनैलिटी आपको प्रेजेंट करने की कोशिश करनी चाहिए। ओवर सीरियस या ओवर जॉयफुल नहीं होना है आपको। ये नहीं है हर क्वेश्चन पे हंसे जा रहे हो, स्माइल करे जा रहे हो ब्रॉड। एक चार्मिंग लुक देनी है बस। उसको देखने के लिए आप जो मॉक इंटरव्यू दे रहे हो उसकी रिकॉर्डिंग लिंक आपके पास आ रहा है, अपने आप को ऑब्जर्व करो कि आप ठीक लग रहे हो क्या। लेकिन अपनी पर्सनैलिटी को ओवर ड्यू स्ट्रेस नहीं करना है। अगर आप नहीं स्माइल कर पा रहे हो, घबराना नहीं है, उससे कोई इतना बड़ा फर्क नहीं पड़ जाने वाला कि नंबर कोई आपके बहुत वेरी कर जाएंगे, है ना। आप इस चक्कर में कि मैं स्माइल करूं स्माइल करूं कहीं आर्टिफिशियल ना हो जाना, ठीक है ना। जो मॉक मुझे दे रहे हैं आई विल पॉइंट आउट अगर मुझे कुछ अबनॉर्मल लगेगा, अदरवाइज इट्स ओके, ठीक, अदरवाइज इट्स ओके, ठीक है ना। तो ये ये कुछ बातें थी जो डूज एंड डू नॉट्स की, which I wanted to share with you, कि जो ब्लंडर ना हो। बातें और बहुत की जा सकती हैं, लेकिन ये 8-10 बातें आपने अपने दिमाग में पहले उतारनी है, है ना, कि हाँ ये मेरे को जो है जो है ध्यान रखना है बिल्कुल, ये करना है मुझे, ये नहीं करना है, बड़ा बहुत क्लियर केयरफुली ध्यान रखना है।
Hello sir.
हाँ जी पूछिए।
Sir,
हम्म।
start but then will it be a
हम्म। Not at all, not at all, not at all in Haryana. You can, if they ask you question in English, you can always ask in Hindi also, answer in Hindi totally. बीच में आपने क्वेश्चन इंग्लिश में स्टार्ट किया, आप बीच में हिंदी बोलें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Language is not a barrier, you have to express yourself properly. कोई चिंता नहीं है, बिल्कुल दिमाग में रखना नहीं है ये बात, क्योंकि board is very clear in, in this way कि भाई जो आपको लैंग्वेज कंफर्टेबल है आप उसमें बोलिए। वो आपको कह भी देंगे वहां पे कि आपको जिस लैंग्वेज में बोल इंटरव्यू देना है आप उसी लैंग्वेज में दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एनी अदर क्वेश्चन? और किसी के मन में डाउट है प्लीज पूछ लीजिए कुछ भी। हाँ जी। हम्म। नहीं, हमने यही कहना है कि sir that is a judicial matter, है ना, and I think sir I don't have that enough information to give any opinion that, and the due process of law will take its own course. हाँ, खत्म। किसी भी ऐसे लीगल मैटर में, ये इंटरव्यू है रिमेंबर, किसी भी ऐसे लीगल मैटर में अपनी जजमेंट नहीं देनी शुरू कर देनी if a matter is sub judice. ये भी एक क्वालिटी चेक की जाती है कि आप कहीं एक्सेसिव तो नहीं बोलते कि आप अपनी जजमेंट ही देने में माहिर हो। केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, और आप अपनी जजमेंट दे रहे हो। You are you are appearing for a interview of a bureaucrat. चाहे आपका अपना ओपिनियन है भी, तब भी आप इंटरव्यू के अंदर वो ओपिनियन नहीं दे सकते।
Sir, how important is it to important is it?
देखिए बहुत ज़्यादा नहीं है वो, जनरली क्या होता है क्वेश्चन एक पूछ लेते हैं, जैसे मैं ये डिस्कस करूंगा in the situation based question, एक लेक्चर लूंगा इस पे मैं, क्योंकि ऑफ लेट पूछ रहे हैं वो कि आपका कौन सा सीएम फेवरेट है, जो पीछे सीएम रहे हैं हरियाणा में, वो आपका फेवरेट कौन है। डेफिनेटली आपसे ये नहीं पूछेंगे कि बंसीलाल ने क्या किया या चौटाला साहब ने क्या किया या और लोगों ने क्या किया, ये नहीं पूछेंगे। ये पूछेंगे पहले तो आपसे, आपको ड्रैग करने के लिए कि अच्छा बताओ सीएम आपका फेवरेट कौन सा सीएम है, क्या आंसर करोगे इसका, बोलो, who is your favourite CM.
One thing I'm not uh, to
देखो आपने, आपका नाम क्या, आप कौन बोल रहे हो?
Neha.
नेहा। नेहा आपने ठीक बोला है, लेकिन देखो मैं इसी बात को अगर मैं डिफरेंटली बोलूं, सबने सुना नेहा ने क्या बोला ना, आपने स्टार्ट किया सर क्या कि सर आई एम नॉट, है ना,
Oh, yes.
हाँ, तो देखो मैं इस क्वेश्चन को कैसे आंसर करूंगा, ध्यान से सुनना आप जरा। Sir, the office of chief minister is very important position and it is occupied by a person who is the representative of people. Perhaps all the CMs which have been there, they have done their best holding this position and worked for the development of state. And I think, sir, it will be highly in, inappropriate for me to choose any. <laughs> एक बात फील करिए आपने, बात फर्क क्या है?
Yes, sir, थोड़ा positive है.
आ, हाँ, यस, ए, क्या बात है, वेरी एक्सीलेंट नेहा, आपने पकड़ ली बात। ये है पॉजिटिव आंसर जो आपने दिया था, उसमें हल्की सी नेगेटिविटी आ रही थी। आप ऐसा आ रहा था कि क्वेश्चन से दूर भाग रहे हो आप। तो ये अगर कभी भी जोर लगा लो, आपने चूज नहीं करना सीएम, जिसने कर दिया वो खाई में गिरा। जैसे पिछली बार हरियाणा का जब इंटरव्यू चल रहा था, तब ये नहीं पंजाब का चल रहा था, तो इलेक्शन चल रहे थे, है ना। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आगे भी इलेक्शन आने वाले हैं, तो आप स्टेट लेवल पे ये टेंडेंसी हो गई है, ऐसे क्वेश्चन पूछने लगे हैं, एक टाइम पे नहीं पूछते थे कि अच्छा बताओ जी अगले इलेक्शन में, जैसे हरियाणा में इलेक्शन होंगे या सेंट्रल गवर्नमेंट, तो आपको क्या लगता है कौन सी पार्टी जीतेगी? मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि आप बताओ जी कौन सी सेंटर में कौन सी BJP will BJP form the government again. जैसे आज कंट्रोवर्शियली क्वेश्चन हमने एक शुरू में डिस्कस किया उसका रिजर्वेशन का, जो मेरे से क्वेश्चन पूछा गया था मेरे फ़ोन पे, लोगों ने पूछा था, तो मैंने कहा था मैं फ़ोन पे मैं क्लास में डिस्कस करूंगा। उसी तरह से एक और मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ कि which party will form the government, ये पूछा गया है क्वेश्चन और कई लोगों से पूछा गया है, तो क्या आंसर करोगे इसका?
Sir, that the election cannot answer question now, but check what the all the party.
आप क्यों डिसाइड करोगे भी, आप कौन होते हो डिसाइड करने वाले?
Okay.
<laughs>
Maybe I, I should.
ये ये यही तो ये अच्छा वो कहेंगे ठीक है आप अपनी प्रेजेंट नॉलेज के हिसाब से यू जस्ट टेल। अब आप बताओ क्या आंसर करोगे जब आपने एक बार एक्नॉलेज कर लिया कि हाँ मैं बताऊंगी लेकिन मैं सोच के बताऊंगी। मैं आपको कह रहा हूं कि as per your present knowledge की जो अब तक गवर्नमेंट्स ने काम किया उसके बेसिस पे बताओ कौन जीतेगा। अब बताओ क्या, अब आपके आपके ऊपर कंपल्सन आ गई बताने के लिए, है ना, फंस गए ना?
So the part party.
हाँ sir, India is a democratic country, right? And sir, uh, there are a number of political parties, and uh, whichever political party uh, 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 will do the best work, I think that party should win. Should win, will win नहीं, should win. अच्छा कौन सी पार्टी जीती, किसने अच्छा काम किया है? Sir, I think it is not uh, for me to say uh, that which party is going to win or lose. Uh, I left it to the judgment of the people.
आप पूछो मेरे से, फंसाओ मुझे जैसे फंसाना चाहते हो, लेकिन अगर आपके मुंह से निकल गया बीजेपी, आपके मुंह से निकल गया कांग्रेस, आपके मुंह से निकल गया, आप गए, नंबर वहीं आपके उड़ गए। और वो चाहते भी नहीं है कि आप पूछो।
Sir, sir, question, can we say that the That's why I don't want to like, even though I have a personal opinion, I want to keep it as a personal opinion.
आपकी आवाज़ क्लियर नहीं है, थोड़ा सा धीरे बोलो या तो देखें उससे करके।
Okay, I think, okay, I I have to maintain political neutrality.
हम्म
Just giving uh, opinion uh, favor of any party not be suitable, so that will be like my personal opinion. Especially whatever will be the mandate of the people, I will respect it and I will do this.
ठीक है, लेकिन हमें हमें ज़्यादा उनको ज्ञान देने की क्या जरूरत होती जरूरत है, पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी एंड ऑल। हमें कुछ भी कंट्रोवर्शियल सेंटेंस अगर नहीं, अगला मैंने आपसे क्वेश्चन पूछूंगा अच्छा कि अच्छा आपके पॉलिटिकल बॉसेज आपको कुछ गलत करने के लिए कहते हैं which is legally not right, what you will do? ये मैं करूंगा अगले एक लेक्चर में, सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन में I will discuss this thing. ये आम क्वेश्चन है जो पूछ लिया जाता है स्टेट लेवल इंटरव्यूज में भी और यूपीएससी में भी। If you are pressurised to do something wrong then what will be your what you will do. तो ज़्यादा ठीक है, आंसर आपका गलत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा uh, एक उसको क्रिस्प एंड शॉर्ट रखें तो बेटर है कि सर ठीक है, India is a democratic country, there are number of political parties and जो पार्टी सबसे अच्छा करती है सर उसको जीतना चाहिए, बस उस ये जीतना चाहिए, ये बहुत बड़ी आपने गाथा बोल दी। अगर वो कहे नहीं एक चूज करो, नहीं sir, I think sir it will not be appropriate for me and actually sir I don't have any such opinion on that, खत्म। जितना मर्जी प्रेशराइज कर लें आपको। आपसे पूछेंगे क्वेश्चन, अच्छा जो कांग्रेस में ये भारत जोड़ो यात्रा राजीव ये अपना ये राहुल गांधी जी कर रहे हैं, इसका कुछ फायदा हुआ कांग्रेस को? तो आपको उससे बाहर निकलना आना चाहिए। Yes sir, for the past few months this yatra is going on and I think it's a very good learning experience for Congress and uh, they are trying to build up on their lost reputation and uh, because uh, uh, factually Congress has lost in various state governments, uh, and so let us see sir what benefit they can accrue from it. ये डिप्लोमेटिक होते हैं, बड़े टिपिकल क्वेश्चन होते हैं ये, इनसे बाहर निकलना तभी मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये।
No, in language,
हम्म।
इनका इनका
तो आपने देखिए, अगर आपको पता लग भी जाए तब भी जानने की कोशिश नहीं करनी है, it is damaging.
जैसे।
देखिए मैं आपको, मैं, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, it is understand it very carefully. आप अगर एक्सेसिवली बोर्ड के बैक मेंबर्स की बैकग्राउंड के बारे में जानना चाहेंगे, कोई मुश्किल नहीं है। आजकल किसी भी एचपीएससी मेंबर की बैकग्राउंड जानना इट्स अ मैटर ऑफ मतलब फ्यू मिनट्स। आप जान सकते हैं क्या उसने ग्रेजुएशन करी, क्या पोस्ट ग्रेजुएशन करी, क्या काम करे ज़िंदगी में, कोई बड़ी बात नहीं है। It is a very small matter. Sit on the computer, you can find out within seconds कि ये बंदे की हिस्ट्री क्या है। लेकिन इतना मैं बता दूं, कई जो लोग हैं वो आपको सजेस्ट कर सकते हैं कि जो बोर्ड मेंबर की बैकग्राउंड है उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी करो। वो बहुत ही नाइव सजेशन है, है ना। कोई भी सेंसिबल बंदा जो जानता है कमीशन के इंटरव्यू को, यूपीएससी को, वो कभी आपको सजेस्ट ये नहीं करेगा। इट कैन बी पॉपुलिस्ट, ये बड़ी पॉपुलिस्ट चीज़ आपको लग सकती है, लेकिन ये डैमेजिंग है। मैं ये नहीं कर सकता, क्योंकि जब मोमेंट आपको पता लगता है किसी की background, you develop a bias, तो आपके आंसर ऑटोमेटिकली बायस्ड हो जाते हैं। और इंटरव्यू के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई मेंबर अपनी बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग पूछे। बायोडाटा आपका उसके सामने है, उसने आपके बायोडाटा को देख के क्वेश्चन पूछा। तो प्लीज़ ऐसा आप बिल्कुल ना करें कि आप मन में एक बायस लेके इंटरव्यू में जाएं और सपोज वो कुछ ना पूछे। अब आपके मन में बायस आ गया, जो चेयरमैन आईएफएस हैं, तो आपको कहीं ना कहीं बायस मन में रहेगा, ये वो क्वेश्चन पूछेगा, वो क्वेश्चन पूछेगा, पूछा है नहीं उसने एक भी क्वेश्चन। तो while answering the question, while thinking, आपके दिमाग में वही घूमता रहेगा बस। तो मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए, बाकी आपकी मर्जी है, बट आई डोंट सजेस्ट कि ऐसा कोई काम आप करें। ये यूपीएससी में भी मैं सेम सजेस्ट करता हूँ, I am very much against it. तो मैं लेक्चर भी ऐसा कंडक्ट नहीं करता कभी भी कोई, अदरवाइज कोई मुश्किल नहीं है मेरे लिए lecture, and it can be very populist lecture also, but actually it harms you and it has harmed people in last twenty twenty five years. I have seen it has harmed people. और तो और हमें हार्म कर चुका है ये। तो मैंने इंटरव्यू में I have given four UPSC interviews, मुझे हार्म कर चुका है। हमारे टाइम पे तो ना कोई इंटरनेट था ना कुछ था, हम तो फिर भी खोद निकालते थे कि हाँ ये मेंबर आज ये मेंबर है। अब इतने सारे मेंबर हैं वहाँ पे, आपके बोर्ड में कौन सा मेंबर आया नहीं आया, भाई आपके बोर्ड में कोई और बैठ गया है ना, आपको ये नहीं पता लगता कि कौन सा बैठेगा, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ultimately you go with a bias and that creates a disturbance in your brain, उससे कोई फर्क नहीं पड़ जाने वाला। ठीक है, एनी अदर क्वेश्चन? हम्म, नहीं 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 यार, इतना माइक्रो मत जाओ, टाइम ही नहीं है। अगर टाइम होता तो मैं डेफिनेटली मोटी मोटी डिस्ट्रिक्ट की बातें कि भैया डिस्ट्रिक्ट में क्या चीज़, what for your district is famous for, कुछ खास बातें होंगी, कोई आपके डिस्ट्रिक्ट में टूरिज्म प्लेसेस है, कोई आर्कियोलॉजिकल प्लेस है, है ना, या आपके डिस्ट्रिक्ट का कोई फूड फेमस है, कोई कल्चरल एस्पेक्ट फेमस है, वो आपको पता होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट का नाम कैसे पड़ा, या आपके डिस्ट्रिक्ट की ये प्रॉब्लम्स हैं खास, आपके डिस्ट्रिक्ट में डीसी कौन है, डिप्टी कमिश्नर कौन है, एसडीएम कौन है, आपके इलाके से एमएलए कौन है, एमपी कौन है, ये पता होना चाहिए नाम सारे। बस इतना सा पता हो, उसके आगे कोई टेंशन नहीं। आप हमेशा कह सकते हो sir I am not aware of this thing. बहुत ज़्यादा एक्सेसिवली प्रिपेयर करने की अभी कोशिश मत करो, फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट। बाकी आपको कोई, अगर आपको किसी भी अपने क्वेश्चन के ऊपर डाउट है कि यार ये दिस क्वेश्चन में I am not satisfied with, remember one thing, listen to me very carefully. किसी भी क्वेश्चन में, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट का है, चाहे वो हरियाणा का है, चाहे वो आपके एकेडमिक बैकग्राउंड का है, अगर आपको लगता है कि I am not satisfied with that question answer, तो वो आप मुझे भेजो, वो आंसर आप मुझे भेजो। देखो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, एक फर्स्ट स्टेप पे तो आप फ़ोन पे पूछो, क्योंकि I am taking so many mocks, फिर आपके सारे पर्सनल क्वेश्चन बैंक मैं ही बना रहा हूँ, तो टाइम ही नहीं बचता है पर्सनली मिलने का। हाँ, लेकिन अगर मुझे लगेगा, आपको लगेगा कि नहीं एक मीटिंग जरूरत है, विल फिक्स। अगर आपकी फ़ोन पे ही रिमूव हो गई बात वॉइस मैसेज से ही, तब क्या दिक्कत है? या आप जब मॉक के लिए आओगे, मॉक के बाद आप मेरे से पूछ सकते हो, है ना। तो ऐ-, ऐसा ना कि टाइम बहुत शॉर्ट है। And I have few cases, I am dealing with few cases. तो कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी खास प्रॉब्लम है कोई, वो केसेस चल रहे हैं मेरे पास, अब उनके लिए मैं टाइम घंटा निकाल रहा हूँ, तो उसके बाद टाइम ही नहीं बच रहा बिल्कुल भी। हाँ, कह तो यही रहे, रोल नंबर वाइज चलेंगे।
हेलो।
हाँ जी,
हाँ सर, एक बात पूछिए, क्या आपके पुराने लेक्चर और ये वाले लेक्चर?
हाँ वो तो कोर्स में ही है ना, जो मैंने आपको कोर्स लिंक, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ कोर्स लिंक लगा हुआ है, यूट्यूब पे जाएंगे आपको कोर्स लिंक मिल जाएंगे, उस कोर्स में सारे लेक्चर पड़े हैं मेरे ये वाले, और जो मैं ये डिलीवर कर रहा हूँ ये भी वहीं पड़े हैं। नहीं, दिल्ली में पॉसिबल नहीं है या यहीं से टाइम नहीं है हमारे पास, एक मिनट का टाइम नहीं है। और I don't, देखो मैं, मेरी स्ट्रेटजी बहुत क्लियर है, आप सारे ध्यान से सुन लो। मैं ये I am very conservative about interview, आप इसको मेरी स्ट्रेंथ कह लो, वीकनेस कह लो, बिकॉज इस वक्त मैं I owe a responsibility towards you. जो मैं सजेशन देता हूँ, मुझे ये सोच के आपको सजेशन देना है कि आपका इंटरव्यू तीस, एक, दो, तीन, चार में आ जाएगा, and it is very near. तो suggestions have to be given very very cautiously. कई बार ऐसे हम बोर्ड मेंबर बुला लें, आपको डिस्टेबलाइज कर दें, आपको डीमोटिवेट कर दें, अरे तेरे तो नंबर ही नहीं आ सकते, तेरे तो बहुत पर्सनैलिटी में डिफेक्ट है, है ना। वो एक्चुअल में होता नहीं है, पर लोगों को सजेशन कई बार देना होता है तो वो देते हैं ज़बरदस्ती।
मैं आपको वो सजेशन दूंगा जो आपके लिए डैमेजिंग नहीं होगा। और आपको भी ध्यान रखना है, जो भी मॉक देना है आपको एक बार देख लेना है कि वेदर ये पैनल ठीक है या एक इंडिविजुअल ठीक है, एक्सपीरियंस है एडिक्वेटली कि नहीं, या सजेशन देने के लिए सजेशन दे रहे हैं बस। यूपीएससी के अंदर, यूपीएससी के अंदर हर साल इतना डैमेज होता है बच्चों का, हमें संभालना मुश्किल हो जाता है कई बार। आर्बिट्रेरी सजेशन, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, सजेशन कैसे होते हैं। आपकी आवाज़ तेज है, आप बहुत फास्ट बोलते हो, स्लो बोलो, आप थोड़ा ऊंचा बोलो, आप स्माइल करने की कोशिश करो। अभी कोई सजेशन हुए क्या? कैसे कंट्रोल करोगे आप ये चीज़ें? It's a matter of huge training. अपनी पिच जो पिच की वेरिएशन करना एक बहुत बड़ी बात है। जो नॉर्मल आपका स्टाइल होता है वैसे ही बोलते हो, और आपको वैसे ही बोलना है, नहीं तो आपको थॉट प्रोसेस हिंडर कर जाएगा और आप आंसर ही नहीं दे पाओगे वहां पे। आपका यही ध्यान में रहेगा, मैं ठीक बोल रहा हूँ, मैं ठीक बोल रहा हूँ, मैं ठीक बोल रहा हूँ। मतलब ऐसे ऐसे बच्चे हमने ट्रीट किए हैं जो virtually at the spot of madness हैं। यूपीएससी के अंदर भी पांच छह मेरे पास अभी केसेस चल रहे हैं जो who have been fed with the wrong information, wrong, और बिल्कुल ही मेंटली अनस्टेबल हो गए कि मेरा तो कुछ हो ही नहीं सकता, नेगेटिविटी आ गई। तो इसलिए थोड़ा ध्यान से बस, थोड़ा ध्यान से, इतना घबराना भी नहीं, थोड़ा ध्यान से बस। हाँ जी, हाँ बिल्कुल कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बाद में मिल जाएगी, पहले मिल जाएगी, डजेंट मैटर। नहीं, ये तो आपको कमीशन से ही पूछना पड़ेगा देखिए, क्योंकि अब ये नया इस बार इंटरव्यू कैसे लेते हैं, अब तो बहुत सीक्रेसी रखी हुई है उन्होंने। नॉर्मली कोई प्रॉब्लम नहीं होती, एनओसी देनी होती है, वो डेडलाइन होती है कि ठीक है आपकी इंटरव्यू हो गया, इंटरव्यू से एनओसी का कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए, वो बाद में भी आप सबमिट कर सकते हो, doesn't matter, subject to NOC हो जाता है, अदरवाइज शायद पूछा ही ना वो आप। अब ये नॉर्मली इंटरव्यू के टाइम पे फिल कराते हैं, वो जब वहाँ जाते हो कराते हैं, लेकिन कुछ पहले इंटरव्यूज हुए हैं एचपीएससी में, वहाँ पे उन्होंने कोई डेप फिल कराया नहीं है। Let us सी क्या होता है, आपको थोड़ा सा ओपन माइंड रख के चलना पड़ेगा। हाँ जी, क्या करें?
कोई डेप्थ था लास्ट टाइम तो उसमें।
हाँ नहीं वही रहेगा, वो तो वो तो थोड़ी चेंज होगा, वो फॉर्म वो फॉर्म थोड़ी चेंज होगा, लेकिन उस फॉर्म में आपकी हॉबीज़ या और जॉब डिटेल्स ये वो सब, हाँ वही ना, वो वो मे बी आपको फॉर्म भरवाएं जिसमें वो डिटेल्स हों, अगर नहीं भी भरवाएंगे तो they may ask you there कि अच्छा क्या कर रहे हो आप अभी, कौन सी जॉब कर रहे हो आप, तो कौन सी हॉबीज़ हैं आपकी, तो वो तो तैयार करके जाना ही पड़ेगा। That is why we have filled a form जो हम आपसे भरवा रहे हैं फॉर मॉक इंटरव्यू फॉर्म, वो ऐसा ही है कि वहाँ पे प्रॉबेबल क्वेश्चन ही पूछ सकते हैं, even if they don't have information about that. जैसे नॉर्मल पूछ लेते हैं कि आपकी हॉबी क्या है, अच्छा बताओ, अगर उन्होंने फॉर्म में नहीं भी भरवाया तो। ठीक है जी, एनी अदर क्वेश्चन? ये आप ऑनलाइन चेक करते रहिए, ऑनलाइन चेक करते रहिए, आपको स्लॉट मिल जाएगा कोई ना कोई। हाँ जी, हाँ मैं लूँगा एक सेशन, एक लूँगा मैं एक सेशन। देखो अभी आपका सिचुएशन बेस पे लूँगा, ये जहाँ जहाँ ग्रे एरियाज है ना वो वो मैं ले रहा हूँ बस में। जैसे मैं एक हरियाणा की प्रॉब्लम्स हैं, सेक्स रेशो कम क्यों है, क्यों इंप्रूव हो रही है, ये इस पे लेक्चर मैं लूँगा एक हरियाणा की प्रॉब्लम्स पे। ये मुझे बहुत बड़ा ग्रे एरिया लग रहा है कि किसी भी बच्चे का आंसर कन्विंसिंग नहीं है, कोई बच्चा मुझे आंसर एक भी अभी तक ये नहीं कर पाया कि हरियाणा की सेक्स रेशो लो क्यों है। एक किसी एक बच्चे का भी आंसर ठीक नहीं है, किसी एक बच्चे का भी, और सब ये सोच रहे हैं कि हमारा आंसर ठीक है। आयरॉनिकल बात ये है, पेट्रियार्कल सोसाइटी है, मेल प्रेफरेंस, अरे पूरे इंडिया में भाई, तो हरियाणा में ऐसी क्या खास बात हो गई?
Medical
मेडिकल कहाँ तरक्की नहीं हुई? मैं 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 करूंगा, मैं करूंगा। <laughs> हाँ जी, एग्रीकल्चर तो बहुत सारी सोसाइटीज है। <laughs> कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन एक प्रिसाइज आंसर मैं आपको दूंगा कि हाँ, जिससे आप एटलीस्ट वो कर सको ना, मैनेज कर सको इसको।
So this is like
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ नहीं है वहाँ पे, इतना टाइम ही नहीं होना आपके पास। आप क्या बात कर रहे हो? दस बारह बारह तेरह मिनट का इंटरव्यू खत्म, कहानी, पता भी लगेगा कब अंदर गए कब बाहर आ गए। ये मैं क्यों लेक्चर ले रहा हूँ, मुझे पता है ना कि आप जाओगे अंदर और बाहर आओगे, पता भी लगना आपको हुआ क्या आपके साथ। अगर ये चीज़ें मेंटेन कर गए जो मैं बता रहा हूँ, ये चीज़ें मेंटेन कर गए तो आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे। जो मैं ये चीज़ें बता रहा हूँ आपको, ये मेंटेन कर गए, पोस्चरल ये वो, ये ये लेटेंट लेवल पे आपको नंबर दिलवाएंगे चीज़ें कि ब्लंडर नहीं हुआ कोई, ठीक है, गए और साफ सुथरे आ गए बाहर। अब ये तो आपको नहीं पता क्या क्वेश्चन पूछना आता होगा नहीं आता होगा, बस ये प्रिंसिपल्स मेंटेन करने हैं, अपनी तैयारी करनी है कि सात दिन में हम कितना तैयार कर सकते हैं उतना तैयार करना है। You should know what you ought to know first. अगर आपको वो बातें पता हैं जो you ought not you ought not to know, और वो जो बातें पता ही नहीं है जो यू ऑट टू नो, तो फिर डेफिनेटली डैमेज तो होना ही है। आपको वो सारी बातें पता है जो आपको नहीं पता होनी चाहिए, लेकिन वो नहीं पता जो पता होनी चाहिए, ये नहीं होगा, होना चाहिए कभी।
हाँ
जैसे
हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, you should acknowledge, very right. आप उसको इमीडिएटली एक्नॉलेज करो। आपने आंसर दिया है गलत, ठीक है, आपको दो तीन क्वेश्चंस के बाद याद आया या आपको लगा कि आपने गलत आंसर दे दिया था, आप कॉन्टेक्स्ट बना के, कॉन्टेक्स्ट बना के रिमेंबर, ऐ नहीं सबको रोक रख के नहीं सर देखो जी मैंने पहले गलती कर दी अब I am sorry for that, ऐसा नहीं, कॉन्टेक्स्ट बना के थोड़ा सा पोलाइटली कह देना कि sir I think I have committed an error in that answer and I I seek your pardon for that. बस elegantly without having any guilt on the face. गलती किसी से भी हो सकती है, गिल्ट नहीं आना चाहिए फेस पे। ये नहीं आप घबरा गए, नर्वस हो गए, एंक्शियस हो गए, नहीं, किसी से गलती हो सकती है तो देन व्हाट, लेकिन एक्नॉलेज करना जरूरी है। इनकेस सपोज आपका कॉन्टेक्स्ट ही नहीं बन रहा तो चुप रहो। हाँ, लेकिन अगर कोई बोर्ड मेंबर पॉइंट आउट कर दे कि आपने वो आंसर किया था वो तो ठीक नहीं था, तो आपने थोड़ा सा सोचना है, pardon me sir, I also do think that and I seek your pardon for that, I was wrong, right, क्या था पोलाइटली, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। आप इतना समझ लीजिए interview is going to be very crispy interview, तो give them the opportunity to ask question. एक और मैं आपको डू बता दूं, है ना, आपका आंसर जो है ना बड़ा क्रिस्प होना चाहिए, जो पूछा गया वही आंसर करना है। मैंने आपसे पूछा व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स, आपने कहा I am hard working, I am sincere and I I think and my family and friends think that I am having a sound integrity. अब ये नहीं है कि आप पहले मैं हार्ड वर्किंग हूँ और उसका एक्सप्लेनेशन देने लग गए, फिर मैं जी सिंसियर हूँ, सिंसियर का बताने लग गए। अरे भाई तीन क्वालिटीज पूछी हैं, तीन स्ट्रेंथ पूछी हैं, बता दी, let them ask further question. आपसे मैंने पूछा what are the three social problems of Haryana, आप पहले बोलो sir first problem is the relatively low status of women and specific issues like sex ratio and all. Second is sir I think migration problems are there, and third is अपना increased unemployment across different sections of population. बस अब आप, मैंने सेक्स रेशो, आप उसका रीजन बताने लग गए, साथ में साथ में एक्सप्लेनेशन देने लग गए, एक ही प्रॉब्लम के ऊपर आपने बोलने लग गए। तो ऐसा नहीं करना, आपको आंसर बड़ा क्रिस्प देना है and give them the opportunity to ask maximum questions on you. चलिए वो देख लेंगे फिर आपके इंटरव्यू में ना कि कैसे। चलिए ठीक है, ओके बाय बाय, फिर कल कल मिलेंगे दोबारा। हाँ जी, लास्ट लास्ट क्वेश्चन बस। हाँ जी, क्या कह रहे हैं? हाँ ऐसा रहता है थोड़ा बहुत, ऐसा नहीं है कि वो रेंज सेक्रोसेंट है। रिमेंबर ये एक्चुअली डिवाइस हुई थी पंजाब में, पंजाब में ये रेंज मेथड यूज़ किया गया था एक टाइम पे, बट वो आप इतना समझ लीजिए वो रेंज कोई सेक्रोसेंट नहीं है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने कहा कि भैया ये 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 रेंज है तो सारे हंड्रेड परसेंट कैंडिडेट यही होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। बस आप ये कह सकते हो ये हो सकता है।
ऐसे देख रहे हो आप, मतलब टेंडेंसी ज़्यादा इस रेंज में हो सकती है, बट ऐसा नहीं है कि यहाँ नहीं होंगे और यहाँ नहीं होंगे। ये हमने पूरा एनालिसिस किया है, पूरा एनालिसिस पंजाब के सारे इंटरव्यूज का जो रिजल्ट आए फाइनल। ऐसा नहीं होता। तो आप किसी भी बायस से मत जाइए कि नहीं है इसी रेंज में इंटर नंबर मिलेंगे बस, नो। ये हमने फैक्चुअली, फैक्चुअल चार्ट है हमारे पास पूरे, हमने ड्रॉ करके देखे कि हाँ क्या रेंज, इनका रेंज का मतलब क्या है बेसिकली। आपका इंटरव्यू ठीक है, देखो मेरी बात वही, तभी मैं कह रहा हूँ, तभी मैं क्यों एम्फेसाइज कर रहा हूँ ब्लंडर ब्लंडर पे, तभी मैं क्यों एम्फेसाइज कर रहा हूँ कि फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, इतना पहले तैयार करना कि आप इस रेंज से नीचे ना जाओ, आप इस रेंज के अपर एंड पे रहो। लेकिन अगर आपने ब्लंडर कर दिया, कोई विश ही नहीं किया, गलत विश कर दिया, कोई गुड मॉर्निंग है, आप जाके वहां बोल रहे हो गुड आफ्टरनून सर, और फिर आपको पता भी नहीं लग रहा कि आपने गलती कर दी, तो फिर आप डेफिनेटली कहीं नीचे जा सकते हो ना। हमें अपने रेंज से ऊपर रहना है, हमें रेंज से नीचे नहीं आना है by not committing all the blunders. तो इस करके बहुत ज़्यादा जो नॉलेज है वो they are not checking knowledge at there. वो जानना चाहते हैं कि भाई अगर आपको नहीं आता, आप में दम है कहने का कि मुझे नहीं आता। लेकिन अगर आप ब्लफ ही कर रहे हो फिर आपको नंबर इस रेंज में कौन देगा, फिर तो यहाँ आके गिरोगे आप कहीं नीचे। And they will write on the chart कि भैया this person is guessing in every answer, तो इस his marks twenty percent marks are justified. अगर वो इस रेंज में सारे ही कर देंगे फिर तो कोर्ट में चैलेंज हो जाएगा ना कि इंटरव्यू किस बात का, <laughs> फिर इंटरव्यू लेके रहे हो आप। ठीक है जी, चलिए कल मिलेंगे फिर, we will meet again tomorrow, right. Thank you very much, good day, bye bye.